हेलो दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आप लोग को बताऊंगा कि आप बिना किसी एप के वाटसप से किसी बी स्टेटस को डाउनलोड कैसे कर सकते हैं यानि आप अपने मोबाईल की गैलरी में कैसे सेव कर सकते हैं या उसे अपने WhatsApp status पर लगाना चाहते हैं तो इस वीडियो को लाज तक देखते रहे हैं तो चलिए मैं आपको बता देता हूँ तो दोस्तों बिना किसी एप के WhatsApp status को डाउनलोड करने के लिए सबसे पहले आपको WhatsApp को ही ओपन कर लेना है ओपन करने के बाद आपको status पर जाना है और यहाँ पर आप जिस भी status को डाउनलोड करना चाहते हैं उस status को आपको एक बार देख लेना है अपने WhatsApp में तो यहाँ पर से जैसे कि मैं इस वाले status को आपको डाउनलोड करके दिखाऊंगा तो यहाँ पर से मैं इस status को जो है यहाँ पर पूरा देख लेता हूँ तो यहाँ पर से आपको status को पूरा देख लेना है यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने जो status हैं वो यहाँ पर देख ली है अब इनको download कैसे करना है अपनी mobile की gallery में save कैसे करना है उसके लिए आपको यहां से बेक चले जाना है और आपको अपने मुबाइल में File Manager एप को ओपन कर लेना है जैसे कि मेरे मुबाइल में My Files है आपके मुबाइल में File Manager हो सकता है या File Explorer हो सकता है तो वो आपको ओपन कर लेना है यहाँ पर आपके mobile में काफी सारे आपको folders मिलेंगे जैसे की DCIM, Android और यहाँ पर वीडियो के folders मिलेंगे InShare यहाँ पर जितने भी folders होते हैं वो सभी आपको यहाँ पर मिलेंगे यहाँ पर आपको ऊपर 3 dots या 3 lines दिखाई देंगी तो आपको उन पर 3 dots पर click करना है और यहाँ पर आपको settings पर click करना है और यहाँ पर आपको एक option मिलेगा show hidden system files तो आपको यह जो option है इसको यह बंद रहेगा तो आपको इसे इस तरह से on कर देना है इसे on करने से आपके mobile में जो भी hidden files होंगी वो सभी आपको दिखाई देंगी उसके बाद में आपको यहाँ पर से bake करना है फिर से आपको उनी 3 dots या 3 lines पर click करना है और यहाँ पर create folder पर click करना है और यहाँ से आपको एक folder बना लेना है और उसका नाम आप कुछ भी रख दीजिए, जैसे कि यहाँ पर मैं रख देता हूँ status, और यहाँ पर create पर click कर देना है, तो यहाँ पर यह status वाला folder इस तरह से बन जाएगा, अब यहाँ पर आपको अपने mobile में एक folder डूढ़ना है, जिसका नाम WhatsApp होता है, तो यहाँ पर से मेर आपको WhatsApp सर्च कर लेना है, जब आप WhatsApp सर्च करेंगे, तो यहाँ पर आपको बहुत सारे folder मिलेंगे, जैसे यह WhatsApp, audio, documents, images, profile, photo, video, और मही पर आपको एक जो WhatsApp है, वो बिल्कुल खाली WhatsApp इस तरह का मिलेगा, तो आपको इस वाले जो WhatsApp है, इस folder को आपको open करना है, जब आप open करें तो यहाँ पर आपको और भी folder मिलेंगे, तो यहाँ पर आपको एक folder मिलेगा, media वाला, यह देख सकते हैं, media folder मिलेगा, आपको इस media वाले folder को open करना है, अब फिर से आपको यहाँ पर काफी सारे folders दिखाई देंगे, और इन ही में आपको एक folder दिखाई देगा, dot status, तो आपक आपको यहाँ पर देखने को मिलेंगे, जैसे कि यहाँ पर से मैंने यह वाला status देखा था अभी आपके सामने वीडियो में तो यहाँ पर से इस status यह जो status है वो यहाँ पर मुझे मिल गया है तो इसे हम यहाँ पर से click करके play भी इस तरह से कर सकते हैं यह आपके मुबाइल में यहाँ पर डाउनलोड होया है लेकिन यह आपकी gallery में आपको दिखाई नहीं देगा तो gallery में दिखाने के लिए आपको इस status को यहाँ पर से select कर लेना है इस वीडियो को select कर लेना है और select करने के बाद यहाँ पर से अगर आप चाहो folder बनायता है उसको आपको यहाँ पर से open कर लेना है तो यहाँ पर से मैं status folder को open कर लेता हूँ यह रहा status folder जो हमने भी बनाया था इसको आपको open कर लेना है और यहाँ पर move here पर आपको click कर देना है तो यह जो status video है वो यहाँ पर से आपके mobile के status folder में यहाँ पर आ जाएगी और आपके mobile की gallery में भी आ जाएगी तो यहाँ पर से मैं यहाँ बेक चले जाते हैं और मैं आपको अपने mobile की gallery ओपन करके यहाँ पर दिखा देता हूँ तो यहाँ पर gallery open करते हैं और यहाँ पर recent में जाते हैं तो यहाँ पर से आप देख सकते हैं जो status whatsapp पर लगा हुआ था status video वो यहाँ पर मेरे mobile की gallery में डाउनलोड होकर आ गई है तो इस तरह से आप अपने whatsapp status video को gallery में save कर सकते हैं बिना किसी app को डाउनलोड किये आशा करता वीडियो पसंद आए होगी तो वीडियो को like share और चैनल को subscribe जरूर करें